हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी को आज की इस वीडियो में। तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और एक लाइक तो बनता है दोस्त, क्योंकि जब आप लाइक देते हैं तो मेरा मोटिवेशन लेवल और भी बढ़ता है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मैं आपको बता दूं कि आज जो हम बात करने वाले हैं वो है इलेक्ट्रिक वाहन में फेम नीति क्या है, यानी फेम के तहत जो इलेक्ट्रिक वाहनों में सब्सिडी दी जाती है वो फेम नीति के तहत दी जाती है। ये फेम नीति है क्या, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो दोस्तों, ईवी फेम का मतलब होता है faster adoption and manufacturing of electric vehicle. 2015 में इलेक्ट्रिक व्हीकल को बढ़ावा देने और देश में इलेक्ट्रिक व्हीकल और उनके घटकों के निर्माण को प्रोत्साहित करने के लिए इस फेम नीति की शुरुआत की गई थी और इस फेम नीति की पहल एक सरकारी पहल है। भारत में इलेक्ट्रिक वाहनों के उत्पादन और बिक्री को बढ़ाने के लिए फेम योजना को 2015 में शुरू किया गया था। इस योजना में मुख्य रूप से दो और तीन पहिया वाहन निर्माताओं को प्रोत्साहित किया गया था, क्योंकि यह भारत में सबसे लोकप्रिय इलेक्ट्रिक वाहन है। बात करें इसकी शुरुआत किस डेट से हुई थी, तो 2015 में तो शुरू हुई थी, बट जो समाप्त हुई थी पहला चरण वो 31 मार्च 2019 को समाप्त हो चुकी थी। अगर इसकी दूसरी चरण की बात करें तो इसका दूसरा चरण 2019 में फिर से दोबारा स्टार्ट की गई और 2024 तक 31 मार्च 2024 तक ये जारी रहेगा। तो दोस्तों, अगर हम बात करें कि फेम नीति जो सब, फेम सब्सिडी है उसका लाभ कैसे मिलेगा, तो नंबर वन जो बात आती है वो है ये देखना होगा कि आप जो वाहन खरीद रहे हैं वो फेम सब्सिडी के दायरे में आता है या नहीं। नंबर टू की बात करें तो अगर आपके स्कूटर के निर्माता फेम योजना से पंजीकृत हैं तो आपको सब्सिडी मिल सकती है। हालांकि यदि वो पंजीकृत नहीं है तो आपको सब्सिडी नहीं मिलेगी। नंबर थ्री में आता है कि आपको मिलने वाली छूट सब्सिडी पर निर्भर करती है। आपकी जो मिलने वाली छूट है वो सब्सिडी पर निर्भर करती है कि सब्सिडी मिल रही है वहाँ या नहीं मिल रही है। नंबर फोर की बात करें तो जिस डीलर से आपने वाहन खरीदा है वो उस वाहन निर्माता कंपनी को उसका विवरण भेजेगा। नंबर फाइव, निर्माता कंपनी ये जानकारियां राष्ट्रीय ऑटोमोटिव बोर्ड एनएबी को भेजेगा, जो सब्सिडी योजना की निगरानी करता है। अब नंबर सिक्स पे आता है कि जब भी सभी जानकारियां सत्यापित की जा चुकी होगी तब सरकारी सब्सिडी निर्माता को भेज दी जाती है। निर्माता फिर इस सब्सिडी को डीलर को दे देता है। इस प्रकार आप सब्सिडी का लाभ उठा सकते हैं। आपको फेम के तहत जो सब्सिडी मिलनी है वो मिल सकती है। Thank you दोस्तों, धन्यवाद, बाय बाय।